ये वाला देखिए क्या साइज है। इधर देखिए, और इधर मैं दिखाता हूँ, ये वाला देखिए, ये वाला देखिए अभी, और ये वाला देखिए। अभी मैं हार्वेस्ट कर रहा हूँ। पहले मैं देखता हूँ इसको तोड़ने का तरीका मैं दिखाता हूँ आपको। पहले इस तरह से पकड़िए इसको और पीछे से लेके इसको पकड़ के घुमाइए, इस तरह से घुमाइए। देखिए क्या साइज है, देखिए क्या शानदार आपका मशरूम की एक है। एक और तोड़ते हैं इधर, ये साइज है।
दोस्तों मशरूम उगाने का पहला स्टेप है कि आप जगह का निर्वाचन करें जहाँ पर आपके हवा का चलाचल हो, वहाँ पर एक नेट का बंदोबस्त कर लें। नेट कोई भी ग्रीन नेट हो सकता है या फिर आप मच्छरदानी की नेट भी लगा सकते हैं। ये देखिए ग्रिल के चारों ओर हमने नेट लगा रखा। यहाँ पर हवा का चलाचल अच्छा होता है, इनडायरेक्ट सनलाइट आती है, डायरेक्ट सनलाइट इसके अंदर नहीं आती है। तो ये देखिए पूरा नेट का बंदोबस्त हमने किया है, एक जगह का निर्वाचन करके देखिए नेट लगा लिया है चलने में, जहाँ ताकि मच्छर मक्खी ऐसा नहीं घुस सके। उसके बाद आपको डिसइनफेक्टेंट करना है। इसमें फॉर्मालिन फोर परसेंट फॉर्मालिन दे के या फिर आप टू परसेंट फॉर्मालिन दे के भी आप इस तरह से डिसइनफेक्टेड कर सकते हैं पूरी इलाके में, ताकि इसमें कोई भी फंगस व और कोई माइक्रोबियल अटैक नहीं आ सके। तो ये है आपका पहला काम। इसके बाद जो करना है आपको पोहाल या फिर जो आप राइस स्ट्रॉ कहते हैं, धान की पोहाल, ये जो है ये राइस स्ट्रॉ जिसको खौर कहते हैं बंगला में, ये आप काट लें करीब एक एक इंच की साइज़ की आप। ये देखिए खौर जो होती है धान की पोहाल, ये राइस स्ट्रॉ, इसको काट लें एक एक इंच। उसके बाद कोई ड्राम में इसको अच्छी तरह से आप भिगो लें, पानी में इसको भर के इसको करीब छः घंटा से लेके चौबीस घंटा तक आप पानी में इसको अच्छा साफ पानी लें, अच्छा साफ पानी लेके इसमें आप डुबो के रख दें करीब छः से घंटा से चौबीस घंटा। और ये एक ईंटे के सहायता से इसको सपोर्ट दिया जा रहा है इसको ऊपर, ताकि ये फूल के बाहर नहीं आ जाए। तो इस तरह से एक ईंटे का सपोर्ट दे रहा है और पूरा पानी में इसको भिगोया जा रहा है। दोस्तों छः घंटे बाद इसका पानी को से निकाल के इसको जो झुड़ी कहते हैं हमारे यहाँ, बांस की जो डाली होती है, डाली में इसको निकाल लिया जाता है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है सारा झर के बाहर निकल सके। और उसके बाद देखिए इस तरह से देखिए इसको निकालने के बाद ये जो डाली है बांस की डाली, इसमें इसको निकाल दिया जाता है। ये जो छेद होता है जगह जगह, इसमें से पानी निकल के बाहर आ जाता है। इस तरह से देखिए ये रेडी किया जा रहा है। उसके बाद जब पूरा निकल जाता है, इसको निकलने के बाद करीब इसको एक डेढ़ घंटा इसमें रखा जाता है। एक डेढ़ घंटा रखने के बाद जब पानी पूरा झड़ जाता है, इसका पूरा पानी झरने के बाद इसको लेके आप देखिए दोनों डाली भरने के बाद एक घंटा इसमें पानी निकल गया बाहर। अब इसको क्या करते हैं, बाहर एक धूप में, हल्की धूप में जहाँ पर एक पॉलीथीन बिछा के इसको डाल दिया जाता है ताकि एक्स्ट्रा ऊपर का जो पानी है वो पानी सूख जाए। करीब दो घंटा तक इसको हल्की धूप में इसको सुखाया जाता है ताकि एक्स्ट्रा पानी इसमें अंदर मॉइस्चर रहता है लेकिन बिल्कुल सूखा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से देखिए दो घंटे तक इसको सुखा लिया जाता है।
दो घंटे के बाद दोस्तों इस तरह से इसको पैकिंग किया जाता है। पॉलीथीन बैग लिया जाता है, पीपी बैग 16 इंच और 26 इंच का, 16 इंच बाई 26 इंच बैग एक आता है पॉली बैग। इसको नीचे की साइड से गार्डर से बांध दिया जाता है। देखिए पूरा तरीका, कोई भी पॉली बैग लेके आप इस तरह से कर सकते हैं। देखिए इस तरह से ये गोल टाइप का बनाया लिया जाता है। उसके बाद देखिए ये मशरूम स्पॉन लिया जाता है। मशरूम स्पॉन आपको कोई भी मशरूम की इंडस्ट्री में मिल जाएगा। ये करीब पंद्रह रुपया में आती है, सौ ग्राम के करीब। तीन टुकड़े में हिस्सा भागा किया गया है। उसके बाद ये जो पोहाल है जो हमने धो के सुखाए और उसके बाद इसमें डाल के इसमें अच्छी तरह से मॉइस्चर रहना चाहिए, बिल्कुल सूखा हो ऐसा नहीं हो, थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर इसमें बना रहना चाहिए। उसके बाद देखिए एक बेड बनाया जाता है, अच्छी तरह से करीब दो या तीन इंच के एक बेड बनाया जाता है। तीन इंच के एक बेड बनाने के बाद उसमें पहला लेयर जो है इसमें मशरूम का डाला जाता है। मशरूम का जो स्पॉन है वो डाला जाता है। दिखाता हूँ मैं आपको कैसे ये मशरूम का स्पॉन डाला जाता है। तीन टुकड़े में हमने मशरूम का स्पॉन, ये देखिए छोटे छोटे टुकड़े करके इसके चारों ओर इस तरह बिखेर दिया जाता है। उस बेड के ऊपर इसको अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़े करके इसको बिछा दिया जाता है। बिछाने के बाद फिर से वही जो पोहाल होता है उसी पोहाल से इसको जो ड्राई स्ट्रॉ से एक दो या तीन इंच की लेयर बना दी जाती है। बनाने के बाद दूसरा लेयर उसी मशरूम का डाला जाता है, यानी कि दो दो तीन तीन इंच का एक एक करके उसमें वो जो मशरूम का जो स्पॉन है उसका एक एक लेयर डाल के इसका तीन लेयर में आपको यह मशरूम का स्पॉन डाला जाता है। और चौथा जो ऊपर होता है वो जो आपका जो स्ट्रॉ है वो उसको डाल दिया जाता है। ये देखिए तीसरा लेयर डाला जा रहा है। तीसरा लेयर डालने के बाद इसके ऊपर फिर से पोहाल से इसको बंद कर दिया जाता है करीब तीन इंच और उसको अच्छी तरह से पैकिंग कर लिया जाता है। ये देखिए अच्छी तरह से पैकिंग कर लिया है, यानी कि तीन लेयर इसमें मशरूम स्पॉन का लेयर है और उसके ऊपर आप जो स्ट्रॉ है ये डाल के ये देखिए अब जो है इसका मुंह बंद कर दिया जाता है। मुंह बंद करने का भी तरीका आप देखिए कैसे इसको मुंह बंद कर दिया जाता है। एयर टाइट पाए टाइटली पैक्ड एयर से इस तरह से मुंह बंद कर दिया जाता है। टाइटली इसका हवा जो है इसकी निकाल दी जाती है। हवा निकालने के बाद इसको देखिए घुमाया जाता है इस तरह से इसको पूरा बांध के इसको एक गार्डर की सहायता से इसका मुंह बांध दिया जाता है। उसके बाद इसको कैसे टंगाना है, कैसे इसको ट्रीटमेंट करना है, कैसे इसमें से हार्वेस्ट करना है, सारा मैं आपको दिखाऊंगा। पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि ये अगर आप कर लेते हैं, ये अगर आप सीख लेते हो, इसमें से काफ़ी अच्छा पैसा रोज़गार कर सकते हैं। हमारे यहाँ जो Oyster Mushroom है, जिसको Pearl Oyster कहते हैं, जिसको Pleurotus स्पीसीज कहते हैं, ये करीब 200 से 300 रुपये किलो बिकती है। तो आप घर में खाने के लिए भी ग्रो कर सकते हैं, या फिर आपको आप कॉमर्शियली अगर आप चाहते हैं तो बहुत अच्छा सक्सेस मिल सकता है। तो हमने जो किया है उसके बाद क्या, ये पैकिंग होने के बाद एक एक छेद कर दिया जाता है करीब ऊपर देखिए इस तरह से छेद, जहाँ से पिन होल निकलेंगे, जहाँ से मशरूम निकलेगा। तो ये देखिए अभी ये छेद कर दिया जाता है करीब चार चार पाँच पाँच इंच के गैप में इस तरह से छेद कर दिया जाता है। ये देखिए छेद करने का तरीका, और करीब एक एक पैकेट में 20 से 25 छेद किया जाता है। 20 से 25 छेद करने के बाद आपको ये दिखाता हूँ मैं क्या करना है। इस तरह से देखिए ये सारे छेद कंप्लीट होने के बाद एक या दो छेद आप ऊपर भी कर ले ताकि इसमें से हवा का चलाचल हो सके। ज़्यादा नहीं करे छेद, बहुत ज़्यादा भी छेद नहीं हो और छेद की संख्या जो है बहुत कम भी नहीं हो। ये देखिए एक दो छेद आप ऊपर भी कर ले। इसके बाद ये जो पैकिंग लेके आप कैसे टंगाएंगे, देखिए घर हमने जो तैयार किया है वहाँ पर काफ़ी सारे रस्सी टंगा रखी है, तीन तीन रस्सी की एक एक लेयर बना रखी है, उसमें ये डाल के इसको रखा जाता है। देखिए ये रूम में ये जो हमने बनाया था मशरूम का घर, इसमें ये रखा जा रहा है। इसको देखिए कैसे इसको टंगा के रखता है। ये देखिए तीन रस्सी का एक नीचे से बांध दिया गया, इसका एक तीन रस्सी का एक झूला बनाया गया, इसके बीच में देखिए इसको सेटिंग किया गया। बीच में सेटिंग करने के बाद अच्छी तरह से स्टेबल हो, उसके बाद इसको बीच में से फिर से बांध दिया जाता है। बांध दिए ताकि दूसरा जो है इसमें तीन तीन इस तरह से बैग लगेगा, तो आपको एक एक करके एक जगह बनानी। ये देखिए इस तरह से बांध दिया जाता है। बांधने के बाद इसके ऊपर और एक इस तरह से हमारा मशरूम का बैग लगेगा, उसके ऊपर और एक मशरूम का बैग लगेगा, यानी कि एक एक स्ट्रिंग में आपको तीन तीन इस तरह के मशरूम का बैग लगेंगे, ताकि एक छोटी सी जगह में आपको बहुत सारा मशरूम आप उगा सकते हैं। देखिए इस तरह से बांध दिया गया है, इस तरह से इसके ऊपर और एक बैग लगेगा। चलिए मैं दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए ये हमारा तैयार हो गया है सारा, एक एक में तीन तीन या फिर आप चाहे तो चार चार भी लगा सकते हैं। पूरा डेट लिखा गया है इसमें। और इस तरह से देखिए करीब हमारे यहाँ डेढ़ सौ बैग इस तरह से बनाया गया और इस तरह से झुलाया गया है। और आप देखिए एक एक में तीन या चार, यहाँ पर हर एक में डेट दिया गया है। और इस तरह से देखिए बहुत शानदार आपको लगेगा और बहुत छोटी सी जगह में आपको ये देखिए हर एक बनाने के बाद, तैयार करने के बाद इसमें डेट लग दिया गया ताकि आपको पता चले कब इसमें से मशरूम निकलेगा और कब क्या करना है। दोस्तों ये पूरा हुआ। दोस्तों सात दिन बाद आपका फिर से स्वागत है। अगर आप देखते हैं कि ये काफ़ी गर्म हो चुका है और ये ड्राई भी हो चुका है, तब आप इसमें पानी स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आपको पानी स्प्रे करना ही है, लेकिन अगर आप ड्राई हो जाए तो इस तरह से आप पानी स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों ये बारह दिन बाद का नज़ारा है। देखिए ये इस तरह से हमारा मशरूम के ये करीब पंद्रह दिन में इसमें पीन निकलने लगते हैं। तो ये तरह देखिए आपको, ये देखिए कैसा लग रहा है। दोस्तों ये पंद्रह दिन बाद देखिए इस तरह हाइफी निकल गया, सफ़ेद हो गया, अंदर जो कवर है ये पूरा चारों तरफ सफ़ेद सा हो गया। दोस्तों 25 दिन बाद आपको स्वागत है। ये देखिए पीन निकल गया है ये मशरूम का, ये छोटे छोटे को पीन कहते हैं, ये छोटे छोटे पौधे टाइप के हैं मशरूम के। ये तीन दिन में बड़े हो जाएंगे, ये तीन दिन में बड़े होकर आपका हार्वेस्ट करने लायक हो जाएंगे। ये इसे दो दिन में ये हार्वेस्ट हो जाएंगे। ये देखिए मशरूम का ये Pearl Oyster Mushroom है जिसको Pleurotus कहते हैं, इसका ये पिन निकल गया है और तीन दिन बाद हम इसको आसानी से हार्वेस्ट करके इसको यूज कर सकते हैं और या फिर बेच सकते हैं।
दोस्तों 28 दिन बाद आपका फिर से स्वागत है। और ये देखिए यहाँ पर हमने डेट दे रखा है पूरा, ये देखिए यहाँ पर डेट दे रखा है। ये देखिए मशरूम कैसा ग्रो किया है, इधर से भी दिखा रहा हूँ मैं। ये वाला देखिए क्या शानदार है मशरूम, इधर भी देखिए, ये वाला देखिए क्या साइज है, इधर देखिए। और इधर मैं दिखाता हूँ, ये वाला देखिए, ये वाला देखिए अभी, और ये वाला देखिए। अभी मैं हार्वेस्ट कर रहा हूँ, पहले मैं देखता हूँ इसको तोड़ने का तरीका मैं दिखाता हूँ आपको। पहले इस तरह से पकड़िए इसको और पीछे से लेके इसको पकड़ के घुमाइए, इस तरह से घुमाइए, देखिए क्या साइज है देखिए, क्या शानदार आपका मशरूम की एक है। एक और तोड़ते हैं इधर, ये साइज है। और इधर से एक और तोड़ते हैं देखिए। तो दोस्तों इतना सा हमने तोड़ा, ये मशरूम है। और अगर आप चाहते हैं तो और भी आप यहाँ से बहुत सारा मशरूम आप इस तरह से हार्वेस्ट कर सकते हैं। और इसका वजन भी जो है करीब एक किलो का वजन हो गया है। और ये आप देखिए यहाँ पर हमने बहुत सारे करीब डेढ़ सौ करीब हमने कर रखा है। और, और भी स्पीसीज इधर आइए और इधर देखिए ये धीरे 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 बड़े होंगे। कल ये हार्वेस्ट कर सकेंगे आप। ये आपको तीन दिन बाद हार्वेस्ट करेंगे, इस तरह के जो निकल रहे हैं। और ये भी अभी हार्वेस्ट करने लायक हो गया है। तो आप बहुत आसानी से मशरूम ग्रो कर सकते हैं, ये तरीका मैंने बताया। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नया है तो जरूर से सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।